हेलो ट्रेडर्स, स्वागत है सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Trade Booster में, जहां हम शेयर्स को करते हैं एनालाइज TECHNICAL और FUNDAMENTAL बेसिस पर और आपको देते हैं बाइंग कॉल्स, बाइंग प्राइस और टारगेट के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे हर वीडियो और हमारे हर सेशन का अपडेट मिलता रहे। और साथ ही हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे Twitter और Telegram ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। सो लिंक पर क्लिक करके आप हमको Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं और हमारे Telegram ग्रुप में भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अब जैसा कि आप सब जानते ही हो कि हमारी एक नई सीरीज चल रही है जिसका नाम है how to trade with less money, मतलब कम पैसे के साथ में trading कैसे करें। और आज ये हमारा उसी सीरीज का एक वीडियो है और आज हम इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे एक बहुत ही बेहतरीन और प्रॉफिटेबल trading strategy के बारे में। और फ्रेंड्स, अगर आप इस स्ट्रेटजी के बारे में पूरी तरह से जानकारी चाहते हैं सो आपको वीडियो लास्ट तक देखना पड़ेगा, तभी आप इस स्ट्रेटजी के बारे में पूरी तरह से जान पाएंगे। सो अब चलिए चलते हैं अपनी मेन स्क्रीन पर। सो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपनी मेन स्क्रीन पर और हमारा जो आज का मेन टॉपिक है वो है बड़े ट्रेडर्स कैसे trading करते हैं। और फ्रेंड्स, ये trading strategy सारे बड़े-बड़े पोजिशनल ट्रेडर्स यूज करते हैं, इस स्ट्रेटजीज के हिसाब से trading करते हैं। और अगर ऑनेस्टली बताएं तो हम खुद भी इस स्ट्रेटजी के साथ में एक अलग वाले पोर्टफोलियो में, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे पास में तीन पोर्टफोलियो हैं, सो उनमें से एक पोर्टफोलियो में हम इसी स्ट्रेटजी से trading करते हैं जो आज हम आपके साथ में शेयर करने वाले हैं। और हमारे हिसाब से ये दुनिया की सबसे प्रॉफिटेबल trading strategy है, क्योंकि हमारे उस पोर्टफोलियो का रिटर्न सबसे आगे रहता है जिसमें हम इस स्ट्रेटजी को यूज करते हैं। सो अब मेन क्वेश्चन है कि इस स्ट्रेटजी को आपको यूज कैसे करना है या ये स्ट्रेटजी है क्या। सो इसके अंदर आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको वो बता देते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहला काम आपको ये करना है कि आपको रैंक वन की company सर्च करनी है। अब आप अगर ये कहें कि ये रैंक वन की company कौन सी होती है, सो ये कुछ ऐसी कंपनीज होती हैं जिनके FUNDAMENTAL और बिजनेस मॉडल बहुत ही औसम कैटेगरी के होते हैं, यानी कि जिनके फंडामेंटल्स के अंदर कोई भी इशू नहीं होता और बहुत ही ज़बरदस्त FUNDAMENTAL वाली कंपनीज़ को हम रैंक वन की कंपनीज़ बोलते हैं। एग्जाम्पल के लिए बोलें तो जैसे रिलायंस, इन्फोसिस, एम्बर, एप्पल, आ, ये सब रैंक वन की कंपनीज़ हैं। सो, अगर आपने रैंक वन की company सर्च कर ली, उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद सिंपल जो आपके पास में फंड है उसका इस्तेमाल करके इसके अंदर बाइंग स्टार्ट करनी है। और बाइंग किस तरीके से स्टार्ट करनी है, चलिए ये भी आपको डिटेल में बताते हैं, लाइव दिखाते हैं आपको, ठीक है। सो सबसे पहले हमें उस company के अंदर जो हमने सर्च की है वेट करना है एक करेक्शन का, एक अच्छे हेल्दी करेक्शन का वेट करना है हमें। और जब करेक्शन कुछ अच्छा हो जाता है तो फिर हमको वेट करना है कि company कब रिकवर होना स्टार्ट करती है। सो अगर आप ध्यान से देखें, ये एक मेजर रेसिस्टेंस है, या जहाँ से ये कन्विक्शन आता है कि company अगर इस लेवल के पार निकले सो ये अप ट्रेंड रिज्यूम करेगी। सो अगर ध्यान से देखें यहाँ पर ब्रेकआउट होता है, सो आप पह-, आ, जो पहली बाइंग करेंगे वो करेंगे यहाँ पर। Then अब जैसे जैसे company ऊपर चलना स्टार्ट करती है सो आगे एक फिर से रेसिस्टेंस बनता है। अब हमको देखना है कि आगे कौन सा रेसिस्टेंस बन रहा है जहाँ से company को ब्रेकआउट देने में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। सो वो रेसिस्टेंस तकरीबन ये होगा, ये लेवल्स होंगे, हाँ यही लेवल्स हैं। सो जब company इन लेवल्स को ब्रेकआउट देगी तब हमको इसके अंदर अपनी सेकंड बाइंग करनी है उस company के अंदर जो हमने सर्च की है रैंक वन की company. सो चलिए देखते हैं कहाँ पर होता है ब्रेकआउट। सो ध्यान से देखिए, ये ब्रेकआउट हुआ, हमें इसी ब्रेकआउट पर अपनी सेकंड बाइंग करनी है। Then फिर से company चलना स्टार्ट करती है और एक रेसिस्टेंस बनाती है। सो, थर्ड रेसिस्टेंस होता है ये, यानी कि जब company इस रेसिस्टेंस को ब्रेकआउट देगी सो ये फिर से ट्रेंड रिज्यूम होगा। सो ध्यान से देखिए, ये हुआ ब्रेकआउट। सो हमको का, क्या करना है, हमको अगली बाइंग करनी है यहाँ पर। अब हमने जब अगली बाइंग कर ली सो फिर से शेयर चलना स्टार्ट कर रहा है। उसके बाद में फिर से एक रेसिस्टेंस बनता है और हमको वेट करना है उस रेसिस्टेंस के ब्रेकआउट होने का। जब इस रेसिस्टेंस का ब्रेकआउट होगा हम फिर से बाइंग करेंगे। सो फ्रेंड्स, इस ब्रेकआउट पर जो हमारी बाइंग होगी वो होगी तकरीबन इस लेवल पर। अब ध्यान से देखिए ये चार्ट पैटर्न को और धीरे धीरे देखिए कैसे ये रेसिस्टेंस बनाता है और ब्रेकआउट देता चला जाता है। नेक्स्ट रेसिस्टेंस ये बना और फिर से अप ट्रेंड ब्रेकआउट हुआ, फिर से अप ट्रेंड रिज्यूम हुआ और इसी तरह से जितने भी ये रेसिस्टेंस बनाता है और ब्रेकआउट देता है हमको उन सब पर बाइंग करनी है, मतलब एवरेजिंग करनी है। ये आपकी एवरेजिंग होती रहेगी और आपका एवरेज प्राइस भले ही थोड़ा ऊपर आ जाए लेकिन आपका जो profit का साइज़ है वो धीरे धीरे बड़ा होता चला जाएगा। अब मेन क्वेश्चन है कि इसके अंदर से एग्जिट कब लेना है। सो एग्जिट लेना है जब इसका ट्रेंड चेंज हो जाए, यानी कि ये एक ऐसे लेवल पर पहुंच जाए जहां से हमको ये कंफर्म हो जाए कि अब ये नीचे जाना स्टार्ट कर रही है, वहां पर हमको अपना एग्जिट करके निकल जाना है।
सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की स्ट्रेटजी। आपको हमारा ये वीडियो और ये स्ट्रेटजी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर स्ट्रेटजी अच्छी लगी हो सो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। चलिए अब चलते हैं, बाय बाय।